दोस्तो नमस्कार आप देख रहे हैं एगरी मस्ती और आज का ये वीडियो लेक्चर बीएस एगरी कल्चर सिक्स समिस्टर वालों के लिए फार्मिंग सिस्टम प्रिसिजन फार्मिंग एंड ससनेवल एगरी कल्चर का है और दोस्तो 100% यहीं प्रसन पूछे जाएंगे पेपर में और ऐसा मैं इसलिए कहरा हूँ कि दोस्तो यह सभी प्रसन चुनिंदा प्रसन आपके सिलेबस वाले प्रसन है और बहुत मेहनत करने के बाद इस प्रसन को मैंने तयार किया है ठीक है और आपको इस वीडियो में 20% लगभग मिलेंगे जो कि काफी important होंगे इसमें कोई दोराय नहीं है तो वीडियो को आप लोग बिल्कूल अंतर तक देखिएगा मेरा आप लोगों से बस यहीं रिक्विस्ट है कि बस आप लोग वीडियो को अंतर तक जरूर देखिएगा बिना skip किये हुए तभी दोस्तों मेरा मेहनत सफन होगा और तभी आप लोग पेपर में अच्छे से अच्छे बेहतर से बेहतरीन score कर पाएंगे ठीक है तो दोस्तों वीडियो को अंतर तक देखिएगा और अगर आप इस चैनल पर फर्स टाइम विजिट किये हैं या फिर सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो आप लोग प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिएगा और इस वीडियो को लाइक कर दिएगा दोस्तो हमारी इस मेहनत के लिए एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है और दोस्तों अगर आपको PDF नोट्स चाहिए तो PDF नोट्स मैंने टेलिग्राम पे सेंड कर रखा है और भी नोट्स सेंड कर दिया जाएगा तो टेलिग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में उसको जोईन करके वहाँ पे आप नोट्स प्राप्त कर सकते हैं और आपका कोई भी परस्वाल हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डियम कर सकते हो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है दोस्तो अब हम लोग धेर की बिना उस टॉपिक पर चलेंगे परस्वालों का सरी सिला शुरू करेंगे तो चलें वीडियो को स्टाट करते हैं यही से दोस्तो प्रस्वाल पूछा जासकता है LEISA का फूल फर्म क्या होता है तो इसका LEISA का full form होता है Low External Input and Sustainable Agriculture क्या होता है Low External Input and Sustainable Agriculture बिल्कुल आप लोग इसको रट्टा मार लेजिए क्योंकि दोस्तों पेपर में अब टाइम नहीं है और नेक्स्ट आपके बदलते जलवाई और भी समताओं के बीच अनुधपादन में करमागत बिद्धी करना क्या कहलाता है दोस्तों बदलते जलवाई परिवर्टन और सभी जो लीशमताय हैं बातावरन के इसमें लगतार अनुधपादन को करमागत बनाये रखना इसको टीकाव क्रीषी कहा जाता है ठीक है? टिकाव क्रिशी कहा जाता है यानि संसनेवल एकरी कल्चर कहा जाता है और नेक्स है आई एन एम का पूरा नाम यानि फुल फॉर्म ओफ आई एन एम तो दोस्तो आई एन एम का फुल फॉर्म होता है इंटिग्रेटेड नूट्रियंट मेनेजमेंट यानि समन्वीत पोशक तत्व प्रबंध हंतिक है इसको याद कर लिजिएगा बढ़ियां से रटाटा मार लिजिएगा ताकि पेपर में आप बिल्कुल असानी से इन सभी प्रश्णों को उरा सके और सिस्टम हैंक कर सके और अंशने आपका को इफ आर एका फ Tao वु पूर और क्या होता है यहिए प्त आता है प्लोस्तों को जीतियो को उंहते तक देखिएंगा ठीक है और आप लोगों ने तो बहुत उस देखे और बहुत गाना सुनए तो वस कम से कम पेपर के टाइम में वीडियो को देख लिया करिए बढ़िया से और नेक्स्ट है आपका फसल उत्पादन के साथ सांथ पसुपालन तथा डेरी उद्योग कहलाता है और दोस्तों इस प्रसन को पिछले साल पूछा गया था ठीक है तो इसको क्या कहते है इसको मिस्रित ख मिस्रित क्रिशी कह सकते है ठीक है मिस्रित क्रिशी और नेक्स्ट है आपका एक हेक्टियर मचली पालन करने के लिए बतक कितने पाले जा सकते है जो कि आपको बताते कि मचली पालन और बतक क्या है यह दोनों एक साथ इसको किया जा सकता है और जो बतक का बीठ होता है उसक सिस्टम का यह बहुत ही इंट्रेस्टिंग टॉपिक है जो मैं आपको बता रहा हूं और नेक्स्ट है नीगम संचालित खेती यानि किस देश में पर चली थै तो दोस्तों कोपरेट फार्मिंग आपके अमेरिका यानि USA में पॉपुलर है ठीक है वहां पे बहुत ज्यादा क्या होता है नीगम संचालित खेती जिसको कर्पोरेट फार्मिंग कहा जाता है वो होता है और नेक्स है टेंसियो मिटर का परियोग कि को अपने के लिए करते हैं और दोस्तो अगर अभी ताक आपने फार्मिंक सिस्थम का जो प्रिभी सीर का पेपर का सोल्USन है और पर वाला वीडियो का हुआ पहले पार्ट को measurement करने के लिए किया जाता है सहकारी खेती कितने परकार के होते हैं तो दूस्तों सहकारी खेती के कितने टाइप्स होते हैं तो चार टाइप्स होते हैं ठीक है कौन-कौन सा पहला है सहकारी उनत खेती इसमें भूमी का स्वामी तो होता है ये व्यक्तिगात होता है कैसा होता होता है यह किसी का स्वामीत भी रहेगा पता है यह होता है और और नेक्स है रीले क्रोपिंग को किसने दिया तो दोस्तो रिले क्रोपिंग ये क्या है क्रोपिंग सिस्टम है जिसको सेर सिंग बिंस दौरा दिया गया किसके दौरा सेर सिंग बिंस दौरा देखिए भारतिय वे ग्यानिक है तो इनका नाम याद करने में कितना वाजा रहा होगा चलिए सेर सिंग समी जगे के नाम होता है और वहीं यहाँ पर अल्फरेट वल्फरेट कुछ होता तो मथा खराब हो जाता है तो रिले करोपी किस ने दिया तो सेर सिंग बिंस ने दिया और नेक्स ते आपका धान मचली और सबजी परनाली का विकास कहा हुआ दोस्तों यह क्या है यह क्रीशी परनाली है ठीक है दान मचली और सबजी तीनों कोगाना और इस परनाली के विकास कहा हुआ तो भावाली तामिल नाडू में कहा हुआ तो भावाली तामिल नाडू में हुआ था और नेक्स है सुस्क क्रिशी परणाली किसे कहते है तो दोस्तों सुस्क क्रिशी परणाली उसे कहते है जहां वार्षिक वर्षा 800 mm से कम हो परती वर्ष उसको क्या कहते हैं सुस्क क क्रिशी कहते हैं और उस area में जो क्रोपिंग सिस्टम होता है उसको dry farming सिस्टम कहा जाता है और नेक्स्ट है IFS का पूरा नाम तो दोस्तो IFS का पूरा नाम होता है आपका integrated farming system यानि समन्वीत कहते हैं नेक्स्ट है आपका बहु फसली खेती सुचकांग का सुतर क्या होता है यानी मल्टीपल क्रोप इंडेक्स का फर्मूला क्या होता है वो यहाँ पर मैंने आप वो दे दिया है याद कर लिजेगा चुनेजे यह फर्मूला वाला है MCI यानि बहु फसली खेती सुचकांग का सूतर होता है फसलो की शंखिया गुने उसके अंदर करमसा छेतर फल ठीक है और बटे में होता है फसल उत्पादन के कूल उपलब्द छेतर फल यानि जो फसलो की शंखिया और गुने उसके अंदर करमसा छेतर फल यानि जितने फसलों को आपने जितने एरिया में लगाया है अलग अलग फसलों को और बटे में जो होता है यह फसल पादन के लिए उपलब्स टोटल जितना छेतर फल है उसको लिखा जाता है तो आपका क्या होता है बहुत फसली खेदी का सुझकांक यानी MCI निकल के आ जात पर करता है और भारत में परचलीत क्रिशी पर्णाली यानी वेटलैंड फार्मिंग और नेक्स्त है आपका वानिकी हैं तो दोस्तों क्रोप लोगिंग का परियोग गन्ना फसल में करते हैं किसमें गन्ना में सुगर केने में करते हैं और दोस्तों आप लोग इस वीडियो को प्लीज लाइक कर दीजेगा मैं आप लोग को से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि दोस्तों बहुत मेहनत लगता है वीड देख लिजीए बारत का कूल कृशी योग अगरी कल्चर किया जाता है तो वो 142 मिलियन हेक्टेर है कितना 142 मिलियन हेक्टेर ठीक है और नेक्स्ट है आपका सहकारी किराधार खेती में भूमी का स्वमी तो कैसा होता है तो दोस्तों सहकारी किराधार खेती जो होता है इसमें भूमी पे जो स्वमी तो होता है वो सामुहिक होता है ठीक है और नेक्स्ट है आपका मचली के तलाव की गहराई कितनी होनी चाहिए तो दोस्तों मचली का जो तलाव होता है उसकी गहराई डेड़ से दो मीटर होती है कितना डेड़ से दो मीटर होनी चाहिए ठीक है यह बहतर माना जाता है और ज्यादा गहरा कर देंगे तो भी नुकसान की बात है और अगर कम गहरा हो तो भी नुकसान की बात है तो मचली की तलाव गहरा है डिर से दो मीटर होनी चाहिए और दोस्तो इस वीडियो सिरीज का जो मैं बता रहा हूँ यह दूसरा पार्ट है प्रिप्र चर का पेपर का सुलूशन वाला भी वीटे डिस्क्रिप्शन है मिल जागा आपको और इसका फ़्स पार्ट भी मिल जागा तो दूनों वीडियो को देख लिए आपके लिए काफी मदद्वार होने वाला है और दोस्तो इस वीडियो कहीं समाप्त करेंगे उससे पहले आप लोगों से मेरा रिक्वेस्ट कि इस चैनल को बशे ही सब्सक्राइब करें और आपका कोई भी परशनल सवाल होता आप मुझे इंस्टाग्राम पर डियम कर सकते हैं उसका लिंग डिस्क्रिप्शन में है उस तो बस करते है इस वीडियो कहीं समाप्त और मिलते हैं किसी अगली वीडियो के लिए आप समीका बहुत बहुत धन्यवाद और नमस्कार ठीक है योगी दोस्तों आप लोगों के मदद से ही यह चैनल चलता है और मैं भरपूर पढ़ास करता हूं यह चैनल के माध्यम से आपको निशीत हि अब बस करते हैं वीडियो को यहीं समाप्तिक है अब बस करते हैं वीडियो को यहीं समाप्तिक है